राशि मेष ओवरव्यू। आज आप अपनों को अपने प्रति बड़ा मददगार पाएंगे और उनके छोटे छोटे प्रयास भी आपके दिल को छू लेंगे। उनकी मदद और प्यार के कारण आप उनके प्रति आभारी होंगे। ध्यान रहे कि आप अपनों को उनके प्यार और मदद के लिए धन्यवाद देना ना भूलें, चाहे वो मदद छोटी हो या बड़ी। राशि मेष रोमांस। अगर आप रिश्ते की खोज में हैं तो छोटी सी मात्रा आज आपके लिए राहत लाएगी। आज आप किसी नए पार्टनर से मिल सकते हैं। आप पारिवारिक व्यक्तियों या दोस्तों के बीच उनसे मिल सकते हैं। आप दोनों की डेटिंग के लिए सहमति भी बहुत जल्दी बन सकती है। राशि मेष करियर। आज अपने आत्मविश्वास से अपने काम के रास्ते में आने वाली सभी कठिनाइयों को आप आसानी से पार कर सकेंगे। आपको सिर्फ अपने दृष्टिकोण को सकारात्मक रखना होगा। सही योजना व सही समय पर सही निर्णय लेने से आपको सफलता आसानी से मिल सकेगी। राशि मेष फाइनेंस। कहीं दूर से आर्थिक फायदे की उम्मीद कर सकते हैं। विदेशी निवेश से आज फायदे के संकेत हैं। यदि आप विदेश में अपना व्यापार बढ़ाना चाह रहे हैं तो यह सही वक्त है। आप विदेशी पार्टियों से संपर्क बढ़ाइए, आज इससे फायदे दिखेंगे। राशि मेष हेल्थ। सिर दर्द से सावधान रहें। ज्यादा तनाव, थकावट, बड़ी रुकावटें हो सकती हैं, इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी व्यायाम करने होंगे, क्योंकि इसी से आप शांत और हल्का महसूस करेंगे। राशि वृष ओवरव्यू। घर पर आज लड़ाई झगड़े से दूर रहें तो अच्छा होगा। आपके घर में शांति बनी रहेगी, लेकिन अगर आपने अपने गुस्से पर काबू नहीं रखा तो घर की शांति भंग हो सकती है। सबको सम्मान दें ताकि बदले में आपको भी सम्मान मिले। अगर आपकी कार्यालय की समस्याएं घर लाने की आदत है तो घर वालों की खुशी के लिए अपनी ये आदत बदलने की कोशिश करें। राशि वृष रोमांस। आप में से कुछ लोग अपने ऑफिस में आज किसी अजनबी के आकर्षण का केंद्र बनेंगे। इतना जान लें कि वो आपसे अच्छा नहीं, क्योंकि वो आपके करियर के लिए स्थायी साबित नहीं होगा। अगर वो दूसरे विभाग का है तो उसके बारे में और ज्यादा जानकारी इकट्ठा करें। उससे बातचीत करने के लिए किसी काम का बहाना बनाया जा सकता है। राशि वृष करियर। आज आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फल मिलेगा। याद रखें कि आपने बहुत मेहनत और लगन से पढ़ाई की है। चिंता करने से कोई लाभ नहीं होने वाला, बल्कि निरंतर काम करते रहने से ही समस्या हल हो सकती है।
राशि वृष फाइनेंस। अपने लाभ को बढ़ाने के लिए आज प्रचार प्रसार का सहारा लें। समझदारी से अपने बाजार का चुनाव करें। ठीक से प्रचार प्रसार करें। आप पाएंगे कि व्यापार दिन दूनी रात चौगुनी गति से बढ़ रहा है। इस काम पर खर्च किए जा रहे पैसे की कीमत वसूल हो जाएगी। राशि वृष हेल्थ। आज वो दिन है जब आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। किसी भी सड़क दुर्घटना होने से बचें और बेहद सावधानी से रोड पर चलें। अगर आप कार या मोटरसाइकिल चलाते हैं तो बेहद सावधानी और सतर्क रहकर चलाएं। आज अगर आप सतर्क एवं सचेत होकर वाहन चलाएंगे तो आप छोटी दुर्घटनाओं को होने से बचा सकते हैं। आज आपका सतर्क रहना बहुत जरूरी है। राशि मिथुन ओवरव्यू। आज आप अपना मिजाज खुशनुमा रखें। छोटी मोटी समस्याओं से परेशान ना हों। आज आप कुछ बहस करने के मूड में लगते हैं, लेकिन आप फिर भी सब कुछ संभाल लेंगे। अपनी परेशानियों को अपने ऊपर हावी न होने दें। इनसे ही आपको कोई अच्छा मौका मिल सकता है। इन परेशानियों पर ज्यादा ध्यान न देकर अपने जीवन की खुशियों का मजा लें। राशि मिथुन रोमांस। अपने साथी के साथ अनावश्यक वाद विवाद से बचें, अन्यथा फालतू की परेशानियां खड़ी हो जाएंगी। अनावश्यक खतरे से बचते हुए अपना ध्यान अपने भविष्य की कल्पना में लगाएं। अपना व्यवहार शांत बनाए रखें। राशि मिथुन करियर। आज आपके सहकर्मियों द्वारा समय पर की गई मदद कार्यस्थल पर आपको किसी परेशानी से बचा लेगी। आपको सलाह है कि ऐसे ही एकजुट होकर काम करते रहें। इससे आप अपने बड़े लक्ष्यों को भी आसानी से पा लेंगे। साथ ही चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से बाहर निकलने के लिए अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति और सही निर्णय क्षमता का प्रयोग करें। राशि मिथुन फाइनेंस। पिछले कुछ दिनों में आपको आर्थिक मामलों में अच्छा फायदा हुआ है, सो आज मौज मस्ती के लिए कुछ खर्च करने का मौका है। इसका आनंद लें। इस खुशी में उन्हें मत भूलिएगा जो अच्छे बुरे में आपके साथ खड़े होते हैं। किसी अच्छे काम के लिए आज कुछ दान भी कीजिए। राशि मिथुन हेल्थ। आज आपका शारीरिक स्वास्थ्य और विचार अच्छे रहेंगे, क्योंकि आज आप आध्यात्मिकता का रास्ता अपनाएंगे। इससे तनाव कम होगा और विचारों में भी बदलाव आएगा। इसलिए ये आप पर निर्भर करता है कि आप आध्यात्म में अपना मन लगाएं, ताकि लंबे समय तक आपके अंदर मानसिक और भावनात्मक शांति बनी रहे। राशि कर्क ओवरव्यू। घर वालों व मित्रों के नकारात्मक स्वभाव को लेकर आपको थोड़ा सतर्क रहना चाहिए। ये शायद कोई छोटी सी बात हो, लेकिन आने वाले समय में ये आपके रिश्तों में कड़वाहट पैदा कर सकती है। अपने परिजनों व मित्रों से पूछें कि वो आज कैसा महसूस कर रहे हैं। ऐसा करके शायद आप आने वाली परेशानियों से बच सकें।
राशि कर्क, रोमांस। आज आपको अपने ईमेल बॉक्स में या फोन पर कोई सरप्राइज मिल सकता है, क्योंकि कोई नया दोस्त आपके प्रति अपना प्यार इजहार करेगा। हैरत में पड़ने की बजाय इसे प्यार और खुले दिल से स्वीकार करें। इस रिश्ते का भविष्य सुनहरा है। राशि कर्क, करियर। आपका प्रदर्शन प्रभावशाली रहेगा। अगर किसी का ध्यान आपकी ओर नहीं है तो भी निराश ना हो। भविष्य में इससे आपको लाभ ही होगा, क्योंकि आपके बॉस आपको ज्यादा केंद्रित व लगन से काम करने वाला समझेंगे। अपने साथियों व अधिकारियों की सकारात्मक प्रतिक्रिया के बाद आप सफलता की ऊंचाइयों को छू लेंगे। राशि कर्क, फाइनेंस। आज आप किसी नेक काम के लिए दान की सोचेंगे। ऐसा कीजिए, आपको खुशी तो मिलेगी, इतने से आपका बैंक बैलेंस नहीं बिगड़ने वाला। इन दिनों आर्थिक आवक भी खूब दिख रही है, लेकिन उन्हें संभाल कर रखिए। राशि कर्क, हेल्थ। आज आपके लिए बहुत व्यस्त दिन है। आपको पुरानी बीमारी से राहत मिल जाएगी। शुरुआत में आपको ज्यादा सतर्क और सावधान रहने की आवश्यकता है। ध्यान रहे, जरा सी लापरवाही उस बीमारी को दोबारा बढ़ने में मदद कर सकती है। आप संतुलित भोजन करें। राशि सिंह, ओवरव्यू। आज आप मानसिक रूप से मजबूत रहेंगे। अपनी योग्यताओं व ज्ञान में वृद्धि से आपका आत्मविश्वास तो बढ़ेगा ही, साथ ही आपको लाभ भी मिलेगा। आप चाहे विद्यार्थी हों या नौकरी पेशे वाले, आज आपके अपनी सोच को सुधारने के प्रयास सफल होंगे और आने वाले समय में आपको इनसे लाभ मिलेगा। राशि सिंह, रोमांस। आज आप अपने रोमांस को लेकर दुविधा में रहेंगे, क्योंकि आपकी पसंद को लेकर आपके परिवार वालों और दोस्तों की सहमति न हो। उनकी बात जरूर सुनें, क्योंकि वे आपका भला ही सोचेंगे, पर अंततः अपने मन की करें। राशि सिंह, करियर। आज आपके आसपास के लोग आपकी तारीफें करते नहीं थकेंगे। आपकी कड़ी मेहनत अंत में रंग लाई है। आपके अच्छे प्रदर्शन के कारण अधिकारियों द्वारा आपको अधिक उत्तरदायित्व सौंपने पर विचार किया जाएगा। वे भी आपके प्रदर्शन से संतुष्ट हैं। राशि सिंह, फाइनेंस। आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली है। अंततः आज आप खुद को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर महसूस करेंगे। आप मेहनत तो काफी समय से कर रहे थे, पर पैसा नहीं जुटा पा रहे थे। ना चाहते हुए भी पैसे खर्च हो जाते हैं। आज वह दिन है कि आप अपने खर्चे और आय का ठीक से लेखा जोखा कर लें। इसका भविष्य में फायदा मिलेगा। राशि सिंह, हेल्थ। अगर आपका वजन बढ़ रहा है तो उसे कम करने का समय आ गया है। यह एक रात में नहीं होगा, परंतु कुछ समय में इसका फल मिलेगा। आपको अपनी व्यस्त दिनचर्या में से समय निकालकर व्यायाम करना होगा।
राशि कन्या, ओवरव्यू। दूसरों को देखकर या उनके प्रभाव में आकर आपको अपने लिए कोई करियर नहीं चुनना चाहिए। वही करियर चुनें जो आपको अच्छा लगता है और जिसको करने की आप काबिलियत रखते हैं। आप अपनी मेहनत और लगन से अपने क्षेत्र में बहुत आगे जा सकते हैं। राशि कन्या, रोमांस। आपके शर्मीले स्वभाव के बावजूद आज रोमांस के क्षेत्र में बहुत संभावना है। जिसकी ओर आप आकर्षित हैं, उसे अपनी भावनाओं के बारे में सभ्य व शालीन ढंग से बताएँ। राशि कन्या, करियर। आपकी संस्था व्यवसाय के लिए आपको विदेश भेजने की तैयारी कर रही है। आप शायद इस यात्रा को लेकर चिंतित हैं, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। आप एक सितारे की तरह चमकेंगे। अब तक आपके जो काम रुके पड़े थे, वो भी पूरे हो जाएँगे। राशि कन्या, फाइनेंस। आज आपको अपनी वित्त व्यवस्था में से उन सभी के लिए प्रावधान करने चाहिए जो आप पर निर्भर हैं, जैसे आपके बच्चे या माता-पिता। अपने बच्चों के लिए किसी प्रकार की शिक्षा से संबंधित योजना या माता-पिता के लिए सेवानिवृत्त की योजना ले लीजिए। माना कि ये एक बड़ा उत्तरदायित्व है, लेकिन आज नहीं किया तो आगे जाकर आप इसे लेकर पछताएँगे। राशि कन्या, हेल्थ। हो सकता है आज आप अपनी स्वस्थ दिनचर्या को अपने सामाजिक जीवन से मिलाएँ, जिसका मकसद आपका स्वास्थ्य हो सकता है। आज अपने दोस्त को व्यायाम करने या फिर क्लब जाने के लिए कहें। हो सकता है जिम में आपको अपना दोस्त मिल जाए। ये सब करने से आपको अच्छा लगेगा और इस बहाने आप अपने दोस्तों के भी करीब आएँगे। राशि तुला, ओवरव्यू। आपके और आपके दोस्तों में आपसी संबंधों में और प्रगाढ़ता आएगी। आप दोनों की आपसी समझ बहुत अच्छी है, इसलिए आपको एक साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगेगा। इस रिश्ते को यूँ ही बनाए रखें। मजे करने के लिए आप दोनों कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं अथवा खरीदारी भी कर सकते हैं। राशि तुला, रोमांस। आज का दिन आपकी खुशियों से भरपूर दिन होगा। आप अपने साथी के साथ अकेले में समय बिताकर अपनी बोरियत को दूर करेंगे। उन मूल्यवान पलों को अपनी यादों में समेटने का प्रयास करें, जिन्हें ज़िंदगी भर याद रख सकें। राशि तुला, करियर। आज विदेश से आपको खुशखबरी मिल सकती है, खासतौर से यदि आप विद्यार्थी हैं और आपने विदेश में कहीं दाखिले या छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया है, तो ये खुशखबरी विदेश में आपकी नौकरी से संबंधित भी हो सकती है। विद्यार्थियों की पढ़ाई आगे बढ़ती रहेगी और उनका ध्यान इस समय अपनी पढ़ाई पर ही रहेगा। राशि तुला, फाइनेंस। जहाँ तक आर्थिक पक्ष का सवाल है, आज का दिन आपका है। आज कुछ बड़ा आर्थिक लाभ भी मिलेगा।
आप जैसे कई लोगों के लिए दक्षता बढ़ाने वाला कोर्स बहुत मददगार साबित होगा। आज आप गंभीरता से सोचिए कि लंबे समय तक होने वाले आर्थिक फायदे के लिए आप क्या कुछ कर सकते हैं। अपनी पढ़ाई या ट्रेनिंग पर खर्च किया पैसा जाया नहीं जाता, इसका भविष्य में बड़ा फायदा होता है। अपने पर खर्च कीजिए। राशि तुला, हेल्थ। आज कमर से संबंधित किसी भी तरह की लापरवाही ना बरतें। कमर की परेशानी से निजात पाने के लिए आप हल्का फुल्का व्यायाम या योग भी कर सकते हैं ताकि दर्द से निजात मिल पाए। ध्यान रहे, कुछ भी ऐसा नहीं करें जिससे आप इस छोटी परेशानी को बड़ा बना दें। आज शारीरिक श्रम ज्यादा ना करें। राशि वृश्चिक, ओवरव्यू। आज आपको कुछ नया करने की अपनी इच्छा पर ध्यान देना चाहिए। कुछ नया करने या नया खेल खेलने की तीव्र इच्छा आपके मन में चल रही है। आज समय है ये तय करने का कि आप जो करना चाहते हैं वो कैसे करें। आज अपनी जिंदगी से डर को निकाल देना चाहिए। राशि वृश्चिक, रोमांस। आज आपको दावेदार होने और उतावला होने के बीच अंतर को समझने की जरूरत है। आज आप उतावलेपन पर तुले हुए हैं, इसलिए दूसरों की ओर प्रतिक्रिया आज संभल कर करें। आपकी दावेदारी जहां एक ओर आपको अपनी इच्छित वस्तु दिला सकती है, वहीं आपका उतावलापन उसको आपसे दूर भी कर सकता है। होशियारी से चुनाव करें। राशि वृश्चिक, करियर। आज आपका सौभाग्य आपके साथ होगा और आप पाएंगे कि आप अपने सभी लक्ष्यों को, चाहे वो कितने भी कठिन क्यों न हो, आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। अपने सपनों को पाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज है दृढ़ इच्छा शक्ति। आप अपनी ऊर्जा शक्ति को एकत्रित कर पाएंगे। इससे आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर पाएंगे। आज आप आसमान को छू लेंगे। राशि वृश्चिक, फाइनेंस। आर्थिक मामलों में आज आपके सामने बड़ी मुश्किलें हैं। आप समझ नहीं पाएंगे कि इस आर्थिक संकट से कैसे पार पाया जाए। आप शर्मनाक स्थिति में फंसे लग रहे हैं, लेकिन घबराइए नहीं, ये थोड़े दिन की बात है। कोई बड़ा आर्थिक फैसला अभी मत लीजिए, जल्दी ही सब ठीक हो जाएगा। राशि वृश्चिक, हेल्थ। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि पेट का रोग हो सकता है। बाहर का खाना और बेकार पेय पदार्थ न लें, परेशानी हो सकती है। साधारण खाना लें और खूब पानी पिएं। आप जल्द अच्छा अनुभव करेंगे। राशि धनु, ओवरव्यू। आखिरकार अब आपके विचारों में स्पष्टता आएगी और कुछ गंभीर मुद्दों पर आप स्पष्टता से सोच पाएंगे। हर समस्या का समाधान अब आपको साफ दिखने लगेगा। इसी स्पष्टता से आपको सफलता भी मिल सकती है।
राशि धनु, रोमांस। हाल की कुछ परेशानियों से छुटकारा मिलेगा व जीवन में रोमांस का पुनः आगमन होगा। अपनी इच्छाओं के बारे में अपने साथी से खुलकर बात करें। सभी विषयों पर गलतफहमी आज ही दूर करना संबंध के लिए बेहतर है। राशि धनु, करियर। आज आपको अपने करियर के संबंध में किसी निपुण सलाहकार की सलाह की ज़रूरत होगी। सलाहकार का चुनाव करते समय सावधान रहें, कहीं आपको कोई गलत सलाह न मिल जाए। वित्त से संबंधित कुछ बातों को जानने के लिए आप किताबों, अखबार या फिर इंटरनेट का सहारा लेंगे। साथ ही आप अपनी उन्नति के लिए सलाह लेना चाहेंगे। राशि धनु, फाइनेंस। आज आपका कठिन परिश्रम एवं एक दिशा में किया गया कार्य बहुत बड़ी संख्या में धन अर्जित करा सकता है। हाल ही में आपकी सृजनात्मक योग्यता अपने कार्य क्षेत्र में प्रदर्शित हुई है। आपको निश्चित रूप से आर्थिक पुरस्कारों की प्राप्ति होगी, जो कि आपके उत्तम विचारों का प्रतिफल है। आप अपनी इस बौद्धिक संपदा को सुरक्षित रखने का प्रयास करें, ताकि उससे अनावश्यक लाभ नहीं लिया जा सके। आर्थिक लाभ आपके प्रयासों पर निर्भर होगा। राशि धनु, हेल्थ। आज आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य पर न ध्यान लगाकर अपने मानसिक सुधार पर ध्यान देंगे। आज आप परेशान रहेंगे और आत्मविश्वास भी कम रहेगा। अगर आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है। आपका मूड गंभीर तो नहीं रहेगा, मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे। इसलिए आप आज कुछ समय निकालकर इसका कारण जानने की कोशिश करें। राशि मकर, ओवरव्यू। आज आप समझ नहीं पाएँगे कि क्या करें। शांति से बैठ जाएँ और सोचें कि आपकी इस उलझन का कारण क्या है। ज़रूरत पड़े तो अपने किसी करीबी मित्र से इस बारे में खुलकर बात करें। इससे आपके दिमाग में स्पष्टता आएगी। राशि मकर, रोमांस। आज के दिन आपसी रिश्ते बनाएँ एवं उन पर अपना ध्यान केंद्रित करके अमल करें। अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएँ, जिससे आपको सकारात्मक फल भी प्राप्त हो सके। इस समय आपको अपने जीवन साथी के साथ अकेले में एक दूसरे के साथ मन बहलाव करना चाहिए। आप प्रेम में डूबे रहना चाहते हैं तो अपनी आँखें बंद कर लें। अन्य रास्ते खुल जाएँगे। आप देखेंगे कि आपका साथी आपके साथ भरपूर है। राशि मकर, करियर। परेशानी में भी शांत रहने की कला आपके साथियों को प्रभावित करेगी। आपकी संप्रेषण कला से आपको लाभ तो होगा ही, साथ ही आपकी शांत रहने की कला भी सबको आश्चर्य में डाल देगी। इससे आपको बहुत लाभ होगा। आपकी सकारात्मक सोच से आप अपनी सभी परेशानियों को हल कर सकेंगे।
राशि मकर, फाइनेंस। जोखिम भरे बड़े व्यवसाय से परहेज करें तथा छोटे व्यवसाय में पूंजी निवेश करें। आज का शेयर बाजार आशंकाओं से भरा नजर आता है। यदि आप आज बड़े व्यवसायों में पूंजी निवेश करते हैं तो हानि की संभावना हो सकती है। अतः इन दिनों किसी भी आर्थिक पूंजी निवेश से दूर रहने की कोशिश करें। साथ ही जोखिम भरे व्यावसायिक अवसरों को हाथ ना लगाएं। राशि मकर, हेल्थ। आज आपका मूड अच्छा नहीं रहेगा, जिस कारण आप ध्यान ही नहीं लगा पा रहे हैं। उसकी वजह से अनचाही बहस में पड़ सकते हैं। कोशिश करें कि आप शांत रहें, अपने मूड को ऐसे ही भटकने न दें, अन्यथा बाद में पछतावा हो सकता है। राशि कुंभ, ओवरव्यू। आज आपकी प्रसिद्धि का जादू दिन भर छाया रहेगा। आए दिन आपको आराम और मौज मस्ती का मौका मिल जाता है। ये सब आपकी कड़ी मेहनत का ही फल है। अब आप कह सकते हैं कि आपके सभी काम ठीक से चल रहे हैं, क्योंकि आपने अपने काम को लेकर पहले से ही सही योजना बना रखी है। राशि कुंभ, रोमांस। आज आप अपने साथी की सेहत के प्रति अपना अतिरिक्त झुकाव महसूस करेंगे। आपको अपने साथी के साथ जरूर कुछ समय व्यतीत करना चाहिए, जिसकी उसे आवश्यकता है। राशि कुंभ, करियर। आज विद्यार्थियों को अपने परीक्षा के प्रदर्शन से संतुष्टि मिलेगी। आपको अपने व्यावसायिक लक्ष्यों के लिए काम करना चाहिए, जिससे आपके लक्ष्य पूरे होंगे। किसी एक या दो क्षेत्रों में पिछड़ने पर चिंतित नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका पूर्ण विकास सकारात्मक है। राशि कुंभ, फाइनेंस। इस समय आपकी कोई संपत्ति नष्ट होने का योग है, अतः आरामदायक कीमती सामान के प्रति सजग रहें, विशेषकर उन वस्तुओं में जिन पर अधिक रुपए खर्च हुए हैं, जैसे कार। आपकी सवारी दुर्घटनाग्रस्त हो सकती है और आपकी कीमती वस्तुओं के खोने या नष्ट होने की संभावना है, अतः आप उनके प्रति सचेत रहें। राशि कुंभ, हेल्थ। आज आपको कोल्ड जैसी फैलने वाली बीमारी हो सकती है। अपने हाथों को अच्छे से धोएं, क्योंकि आपको कोल्ड जैसे संक्रमण होने की संभावना बहुत ज्यादा है। आप सावधानी बरतें। राशि मीन, ओवरव्यू। आज आप आध्यात्मिकता की ओर आकर्षित होंगे। आप भगवान से अपना रिश्ता जानना चाहेंगे। इससे आपको ये जानने में मदद मिलेगी कि आपके साथ जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और आप अपनी जिंदगी को और बेहतर कैसे बना सकते हैं। राशि मीन, रोमांस। शादी या प्रेम के बारे में आज आप हैरत में पड़ सकते हैं। आप पाएंगे कि आपका कोई नजदीकी दोस्त आपसे बहुत ज्यादा प्रेम करता है। शुरुआती हैरत के बाद आप भी उससे आकर्षित होंगे। ये रिश्ता आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसे गंभीरता से लें। राशि मीन, करियर। यदि आपका स्वयं का व्यवसाय है तब आप नवीन प्रगति की राह पर चलेंगे। आपको सामने आने वाले अवसर का पूरा लाभ लेना चाहिए, जिससे प्रतिभा व स्थिति का आकलन कर निर्णय ले सकें।
राशि मीन फाइनेंस। आपकी कई दिनों से अपनी वित्तीय स्थिति को सुधारने की जो इच्छा है वो आज पूरी होगी। ये आज आपको वेतन वृद्धि या बोनस के रूप में मिलेगी। इससे आपका न केवल बैंक बैलेंस बढ़ेगा, वरन आप कहीं बेहतर निवेश के विषय में भी सोच सकते हैं। यदि आज आप ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से अपने व्यापारिक संस्थान की आय को बढ़ाया जाए, तब जल्दी ही इसके सुखद परिणाम आपको मिलेंगे। राशि मीन हेल्थ। आज आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना होगा। अगर आप ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल के मरीज हैं, ये सब बीमारियां आज आपके लिए परेशानी बन सकती हैं। कोशिश करें कि आज आप आराम करें और सही खाना खाएं। अगर आप किसी परेशानी को लेकर चिंतित हैं तो सही डॉक्टर के पास जाएं।